यहां आज हम डिसकस करने जा रहे हैं इंटिग्रेशन प्रीवियस पार्ट पर हम लोगों ने डिसकस किया था डिफ्रेंसेशन तो डिफ्रेंसेशन जो था किसी भी फंक्शन का जो हम डिफ्रेंसेशन करते थे मालों हमने किसी का डिफ्रेंसेशन करके किसी वाई फंक्शन का और उसका डिफ्रेंसेशन आया एक्स तो एक्स का फिर इंटिग्रेशन कर देंगे तो फिर पुराना वाला फंक्शन हमारा मलब प्रिवियस फंक्शन आ जाएगा वाई बलब इंटिग्रेशन क्या है रिवर्स प्रोसेस आफ डिफ्रेंसेशन बलब डिफ्रेंसेशन का अपूजिट है यह तो डिफ्रेंसेशन का हमें जरूरत क्यों पड़ा हो तो यहां पर देखिए इसे माल लेजिए हमारे पास एक यह कर्व है constant curve यह y equal to a then इस curve के नीचे का हमें यह वाला area निकालना हो माल लो इस curve के नीचे का यह area निकालना हो जो हमारा की y equal to constant है और यह हमें दिया हो यह है बी यहां y equal to a का मतलब a हो गया a तो बहुत ही simple है area क्या हो गया length into width तो इसका area हो गया a b area a b ऐसे ही कोई अगर figure ऐसे दिया हुआ है इस theta angle पे यहां नीचे area निकालना है इस का area under curve तो यह area क्या हो जाएगा अगर यह length दिया हुआ है मैं इसमें भी मान लेते हैं a and b तो area क्या हो जाएगा area में हम कुछ ऐसे बोल देते हैं कि यहां पर इसको हम rectangle या square बना लेंगे और उसका half कर देंगे तो half half a b यह इसका area हो गया लेकिन अगर हमारे पास कुछ ऐसा graph है जो हर एक point पे change हो रहा है तो वहाँ पर अगर area under curve निकालना हो तो किस type से निकालेंगे तो इसके लिए हमें सिखना पड़ेगा integration तो देखो कर हम area under curve के लिए यह वाला figure हम फिर से बनाते हैं और यहां पर इसका area निकालने की कोशिस करते हैं तो यह हो गया हमारा y x और यह हमारा कोई curve हो गया इसका function दिया हुआ है y equal to f x अब यहां पर देखो किसी student ने बोला कि हम इसको यहां y की value हर एक point पे क्या है variable है तो इसमें किसी student ने बोला कि हम यहां एक पतला सा strip लेंगे जिसको हम dx बोलेंगे dx और यह x1 डिस्टेंस पे लेंगे और x1 को यहां put करेंगे f x में तो यहां से y1 आ जाएगा तो यह इसका area हो गया फिर ऐसे ऐसे कई strip कट करेंगे यह दूसरा strip कट किया dx का x2 पर और x2 यहां put किया तो वहां से y का value आ गया y2 ऐसे ही फिर तीसरा strip लिया कितने पर x3 पर x3 तो x3 यहां put किया तो क्या आ गया y3 ऐसे ऐसे ही यह मलो हमने n strip लिया n dx यह हो गया xn यह हो गया yn तो यहां पर इस first वाले strip का area क्या हो गया dx into y1 y1 इसका क्या हो गया length and dx build ऐसे ही इसका area क्या हो जाएगा d2 into x2 इसका y2 into x2 y2 क्या हो जाएगा length and x2 width तो ऐसे ऐसे हम इसमें जितना ज्यादा इस tip मतलब कट कर लेंगे उतना ही हमारा area क्या होगा उतना ज्यादा accurate होगा तो यहां पर हम total area लिख सकते हैं area under curve area under curve equal to first वाले क्या हो जाएगा x1 नहीं x1 नहीं y1 into dx plus y2 into dx plus y3 into dx up to yn dx तो यहां पर इसका मतलब मतलब क्या हुआ कि जितना ज्यादा इस tip हम कट करेंगे उतना ही हमारा answer accurate आएगा तो इसको कुछ ऐसे भी निक सकते हैं sigma yi dx और यहां पर i equal to 1 to n अब इसमें अगर इस tip ज्यादा हम बढ़ाएंगे तो क्या होगा accuracy बढ़ेगी अगर इस tip हम infinite कर दें तो accuracy 100% हो जाएगा तो यहां पर हम n को क्या करते हैं n tends to infinite तो इसको लिखते हैं integration of yi dx और यहां पर इसको y integration of y dx और यहां पर अगर इसका y यहां से fx के फार में लग देंगे यह मलब अगर dx है तो यह भी जो y का फॉर्म होगा यह किसके फॉर्म में होना चाहिए एक्स के फॉर्म में तो यहां पर हो जाएगा fx fx dx तो यह हमारा हो गया area अब area कहां से कहां तक चाहिए उसके लिए देखो यहां पर हम limit लगा सकते हैं अभी इसको हम क्या बोलते हैं इस type के जिसमें limit नहीं लगा होता है उसको बोलते हैं indefinite integration indefinite integration यह है कि मलब कोई भी y x पर कोई भी range defined नहीं है कि x कहां से कहां तक वैरी कर रहा है तो अगर हम यहां पर 0 to x मालो कोई भी value हम यहां पर x का ले रहे हैं x equal to 5 ले रहे हैं तो 0 to 5 अगर यहां पर हम put कर देंगे तो यह area 0 to 5 का देगा अगर मालो यहां पर 2 है तो 2 से 5 हम put कर देंगे lower limit 2 higher limit 5 तो यह के बीच का area देगा x equal to 2 to x equal to 5 तो इसका फाइदा यह होता है कि हम जितना भी area चाहें इस total curve का area अगर पूरा हमें लेना है तो पूरी limit put कर देंगे अगर एक section का area लेना है तो उस section का put कर देंगे मालो यहां 2 था यहां पर x equal to 4 है x equal to 4 इतने बीच का equal area चाहें 2 to 4 तो यहां limit क्या put कर देंगे 2 to 4 तो अगर इसमें हम limit लगा देते हैं तो इसी को बोलते है definite integration तो यह अब हमारा हो गया definite integration अब मालो एक general फार्म में लेना है यहां मालो हम x1 to x2 का में area चाहिए तो यहां पर limit क्या हो जाएगा lower limit x1 higher limit x2 तो यह हमें कितने के बीच का area देगा x1 से x2 के बीच का area देगा तो इस टाइप से इसमें main main हमारा point क्या है कि आप जितना ज्यादा इस टिपकट करेंगे उतना area accurate आएगा तो यहां पर हमने n tends to infinite कर दिया तो यह formula तभी integration का हमें यूज होता है तो यह formula आ गया integration of y dx मतलब fx dx यह main formula है हमारा अब देखो यहां पर इस curve का y equal to fx differentiation क्या देता था dy upon dx dy upon dx इसका function आ जाता था f dash x मतलब कोई भी function आता था तो उसमें किसी भी point पर x का value put करते थे तो उस point पर क्या आ जाता था slow मतलब tan theta का value यहां पर क्या आएगा यहां पर fx dx करेंगे तो उस curve के नीचे का area under curve का area under curve आ जाएगा मतलब उस curve के नीचे का area आ जाएगा तो यह दोनों में basic difference है यह curve का क्या बताता था slope या angle और यह क्या बताता है curve के नीचे का area with x axis तो यह इन दोनों में difference है इसके बाद हम देखते हैं इसके में में फार्मूले अब यहां पर देखिए हैं मैं इसके फार्मूले देख रहे हैं तो फ़र्ष्ट फार्मूला x to power n dx यह फार्मूला होता है x to power n plus 1 पावर में एक add हो जाएगा और इसी से फिर divide हो जाएगा यह तो यह main important formula यह बहुत ज्यादा यूज होगा हर जगह यह लगबग यही यूज होता है ज्यादा तर यहां पर एक condition आता है n not equal to minus 1 not equal to minus 1 क्यों अगर यह यह valid है तो यह हमारा first formula हो गया अब इस पर हम कुछ example देख लेते हैं इसे मालो है x q dx तो यहां पर इसका integration क्या हो जाएगा x q plus 1 upon 3 plus 1 तो यह हो गया x पर 4 by 4 अब यहां पर देखिए यह indefinite integration है कोई भी limit नहीं लगा हुआ है तो यहां पर हम क्या करेंगे plus c एक लगा देंगे अगर indefinite integration है अगर definite integration है तो उसमें कुछ भी नहीं लगाएंगे अब जैसे मालो हमारे पास एक integration है x square dx और यहां limit लगा हुआ है 1, 2, 2 तो यह क्या हो जाएगा x cube by 3 limit 1, 2, 2 तो यह हो गया 2 यहां put करेंगे x की जगा पर तो 2 cube minus 1 cube divided by 3 तो यह हो गया 9 minus 1 by 3 तो यह हो गया 8 by 3 तो इस type से अगर हमारे पास definite integral हो इसमें c नहीं लगाएंगे definite integral में इसमें limit लगाएंगे तो यह अगर definite integral हो तो इस type से हम इसको solve कर सकते हैं अब यहां पर देखो हमने plus power का ले लिया अब एक minus power का भी ले लेते हैं तो minus 1 तो ले नहीं सकते हैं हम ले रहे हैं x पर minus half dx तो यहां पर क्या हो जाएगा x पर minus half plus 1 upon minus half plus 1 तो यह हो गया x to power half upon plus 1 यहां पर होगा तो यह upon half तो यह हो गया 2x to power half जिसको क्या लिख सकते हैं to root x तो एगर हमने minus में x लिया तो कुछ इस टाइप से answer आ जाएगा एक दो example और ले ले लेते हैं इसमें आलो x minus 2 dx x to power minus 2 dx तो यह क्या हो जाएगा x to power minus 1 plus 1 upon minus 2 plus 1 तो यहां से आगया minus 1 तो यह minus 1 into x to power minus x to power minus 1 upon minus 1 तो यह हो गया minus 1 by x तो इस टाइप से plus c अगर यहां पर indefinite integral है तो plus c तो इस टाइप से इसका integration हो गया तो इस और अगर plus minus कहीं पर है जैसे मा लिजए 2x square plus 3x plus 1 ऐसे है integral then dx तो इसमें multiply कर लेंगे इसके अंदर 2 बाहर कर लेंगे 2 constant है तो 2x square dx plus integral 3 बाहर and x dx plus 1 तो यहां पर one ही है तो dx यह bracket है इसको थोड़ा सही कर लेंगे तो यहां पर देखो 2x square dx x cube by 3 one यहां add हुआ उसी से divide हो गया plus 3 x x के क्या होगा x square by 2 plus dx dx का देखो क्या होता है dx को हम ऐसे लिख सकते हैं यहां पर देख लो dx को क्या लिख सकते हैं x to power 1 dx या इसी को क्या लिख सकते हैं x to power 0 dx तो यहां पर क्या हो गया x to power 0 plus 1 upon 0 plus 1 मतलब x to power 1 तो यह हो गया x तो यहां से लिखते हैं integral of dx equal to x तो यह integral of dx equal to x हो गया plus c तो यह यहां पर answer आ गया इस वाले question का और यह answer था इस वाले question का तो अगर plus minus हो अगर यहां minus होता किसी भी point पे minus होता तो यहां minus हो जाता तो plus minus से कोई problem नहीं है यहां minus x हो जाता यहां minus होता तो यहां भी minus हो जाता तो यह एक रूल अभी था अब यहां पर देखो हमने भी plus और minus दोनों type के power ने लिया है अब अगर यहां पर power हम ले x to power minus 1 dx तो यह हो जाएगा 1 by x dx तो यहां जात करिए 1 by x का differentiation क्या था 1 by x का differentiation था log x तो 1 by x का integration क्या हो जाएगा log e x plus c mod x पर इसलिए लगा दिया है कि log जो होता है वो positive के लिए equal defined है negative value के लिए log defined नहीं है तो इसलिए हम mod का यूज़ कर लेंगे तो यहां से एक formula ही हमारा बन गया तो second formula हमने अभी देखा dx equal to x third formula 1 by x dx equal to log e x plus c यहां आएगा यहां भी plus c आएगा और यह n not equal to minus 1 भी condition है इस पर यह हो गया fourth formula हमारा देखिए fourth formula हमारा है integral of e per x dx तो यह e per x क्या था इसका differentiation क्या था e per x तो यहां integration भी इसका क्या होता है e per x plus c तो यह हमारे main main formula चार formula हमारे main है इसके बाद कुछ trigonometric formula है उसको हम देखेंगे तो next formula देखिए यहां पर देखिए हम formula ले रहे हैं sin x dx तो sin x dx का क्या होगा cos x cos x cos x का जो है हमारा differentiation क्या होता था minus sin x तो यहां पर sin x का integration क्या होगा minus cos x plus c यहां पर देखिए cos x dx का integration तो cos x का होगा sin x plus c sin x का differentiation क्या होता था cos x तो cos x का integration होगा sin x ऐसे ही से कि square x dx तो यह किसका differentiation होता था tan x का तो यहां पर हो जाएगा tan tan x plus c tan x का differentiation क्या होता था से कि square x तो से कि square x का integration क्या हो जाएगा tan x ऐसे ही देखिए cos square x तो cos x को से कि square x यहां पर यह किसका differentiation होता था cot x cot x का differentiation होता था sec square x तो sec square x का integration हो जाएगा cot x ऐसे ही sec x tan x तो यह sec x का sec x जो है sec x का differentiation होता था sec x tan x तो sec x tan x का integration हो जाएगा sec x ऐसे ही cosec x cot x तो यह किसका differentiation होता था cosec x cosec x plus c इसका differentiation होता था अब यहां पर देखिए वहां पर जहां जहां right hand side जहां जहां left hand side में c o आता था वहां हम minus लगा के आगे लिखते थे बलब cos का minus sign तो यहां पर जहां जहां c right hand side में आ रहा है वहां वहां minus लगा देंगे तो यहां minus आगे याद रखने के लिए बता रहे हैं और यहां minus हो गया तो यह cosec square x minus cot x cot x का क्या आता था differentiation minus cosec square x ऐसे ही ऐसे ही cosec x का differentiation क्या आता था minus cosec x cot x तो cosec x cot x का integration क्या हो जाएगा minus cos cos x तो यहां पर तीन जगा पर minus आएगा c o जहां c o आ रहा है वहां वहां minus आएगा और कौन से side में right hand side में जबकि differentiation में हम क्या देखते थे left hand side में जहां जहां c o से सुरू होता था तो हम minus लगा के लिखते थे ठीके तो यह I think formula सब को clear होगा अब हम लोग कुछ example देखेंगे तो आगे देखिए example यहां पर देखिए पहले हम example देखने से पहले एक और formula पढ़ लेते हैं integration by parts तो integration by parts में जैसे मालो दो parts में कोई है और वो multiply के term में है तो u b जैसे उसमें u b method होता था ऐसे ही मालो इसमें u dot b मतलब u multiplied by b है तो इसका integration कैसे करेंगे तो इसमें u को पहले ऐसे ही लिख देते हैं and integration of b dx minus integration and u का differentiation first term का differentiation तो du upon dx और यहां पर एक bracket लगाते हैं integral of b dx और इस पूरे bracket का है इसके बाद dx मतलब integration तो यह हमारा formula है यह important formula है integration के लिए जब हमारे पास दो function multiply हो रहे हो यह है first function यह है second function u b dx du upon dx b dx और फिर इस पूरे bracket का dx तो इसमें इसको बोलते हैं first function इसको बोलते हैं second function इसको ऐसे भी लिख सकते हैं first and second इसको start में ऐसे भी लिख सकते हैं first function integration of second function minus differentiation of first function i dash का मतलब differentiation तो differentiation of first function into integration of second function then whole function का integration तो इसको अगर start में लिखना हो तो कुछ इस टाइप से लिखते हैं अब इसमें यह first function और second function कौन सा होता है इसको हम example से देखते हैं तो मालो हमारे पास example है e2 power x multiplied by x into dx तो यहां पर देखो first function कौन सा होगा second function कौन सा होगा इसको हम find करते हैं i late से i late i equal to inverse function l equal to logarithmic function e equal to algebraic function t equal to trigonometric function e equal to exponential function तो सबसे पहले जो first function होगा वो inverse function होगा तो इसमें देखे हो inverse function inverse function नहीं है तो first function हमारा इसके next वाला होगा तो next कौन सा है logarithmic function logarithmic function भी इसमें नहीं है तो logarithmic function अगर नहीं है तो उसके और आगे चलेंगे तो algebraic function तो algebraic क्या होगया first function हमारा तो algebraic function इसमें है तो यह होगया first and technometric function नहीं है exponential तो exponential क्या हो गया second function हमारा तो इसको ऐसे लिख लेंगे x e x dx अब यह हो गया हमारा first यह हो गया second अब इसका हम यह integration करना है तो first function as it is तो यह हो गया x integration आप second function तो e पर power x dx minus फिर bracket first function का differentiation तो dx upon dx into integration आप second function तो e to power x dx and whole integration तो यह हो गया x और plus सी भी आजाएगा तो e to power x का integration क्या होगा e to power x into e to power x x पहले ही है हमारा तो e to power x का e to power x minus integration आप dx upon dx 1 into e to power x dx यह वाला dx यहाँ आगया 1 को हटा देते हैं plus c तो यह हो गया x into e to power x minus e to power x plus c तो यहाँ पर e to power x common हो गया x minus 1 plus c इस टाइप से कुछ इसका answer आगया अब यहाँ पर एक example और हम लेके देख लेते हैं जैसे माल लोगर हमारे पास हो x cos x x cos x dx तो यहाँ भी देखो multiply करके हमने लिखा हुआ है अब यहाँ पर देखो first function कौन सा होगा inverse नहीं है logarithmic नहीं है algebraic तो algebraic function ही first हो गया then technometric तो technometric second function हो गया अब इसको फिर वैसे ही लिखेंगे पहले first function तो first function x into integration of second function तो cos x cos x का क्या होगा integration लिख लेते हैं cos x dx minus first function का differentiation तो dx upon dx into integration of cos x dx और यहां से hold dx तो यह गया x cos x का integration sin x minus integration of d upon dx 1 cos x cos x sin x तो यह हो गया sin x और यह बाहर से आ गया dx तो यह 1 यहां से हटा दिया हमने अब यह हमारे पास आ गया x sin x cos x sin x का क्या हो जाएगा minus cos x तो यह minus minus cos x यहां plus c भी आएगा plus c तो यहां से क्या आ गया x sin x plus cos x plus c तो इस टाइप से कुछ integration by part के example हैं अब बाकि आगे देखते हैं यहां पर देखें एक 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 जामपल ओल ले रहे हैं x square cos x dx तो यहां पर यह first function हो गया यह second function हो गया तो first function as it is तो यह हो गया x square cos x dx minus इसका differentiation तो direct हम ले लिख ले रहे हैं इसका differentiation 2x and integration of यह लिख के दिखाई दे रहे हैं d upon x square upon dx ठीक है into integration of cos x dx whole dx तो यह हो गया x square sin x cos x का integration sin x minus integration of x square का 2x into cos x dx का sin x into dx तो यह 2 को हमने constant हैं यहां कर लिया अब यह देखो x sin x फिर बन गया x sin x का भी हम लोगों ने किया था तो यह x sin x dx हो गया तो यहां पर फिर से करना पड़ेगा x square sin x minus 2 इसका हमें इंटिग्रेशन फिर से करना पड़ेगा using by parts तो यह हो गया first function यह हो गया second function तो first function I is it is तो यहां पर क्या हो गया x sin x का integration इसको हम डारेक्ट कर रहे हैं पूरा नहीं लिख रहे हैं sin x का integration तो sin x का minus cos x ठीक है minus x का differentiation 1 into sin x का integration तो फिर से minus cos x into dx तो यहां पर आगया x square sin x minus 2 minus x cos x यह minus इदर ले आ रहे हैं तो यह plus और cos का क्या हो जाएगा cos का sin x तो यहां से sin x और इन सब के साथ एक c भी आएगा अब यहां से क्या आ गया x square sin x minus minus plus 2 x cos x minus 2 sin x plus c तो यह हमारा इसका आंसर हो गया यहां पर देखिए हम कुछ example ले रहे हैं जिसमें हम use करेंगे जैसे उसमें हमने differentiation में use किया था chain rule तो उस chain rule के type का यह question है जिसमें देखिए यहां पर sin 3 x d x है तो हमें किसका integration पता है sin x का तो इस quantity को हम treat करते हैं यह x तो इस sign का क्या हो जाएगा minus cos 3 x तो हमने इसको यहां पर 3 x है लेकिन हमने इसको treat क्या किया है x तो अगर यहां x के लावा और भी कुछ हो तो उसके differentiation से इसको divide कर देंगे integration में क्या होता था उसके differentiation से इसको multiply करते थे यहां पर क्या करेंगे divide करेंगे तो 3 x का differentiation क्या होगा 3 तो इसका answer हो गया ऐसे यह e to power 5 x तो e to power x का क्या होता है e to power x तो यहां पर हम इसको 5 x को x मान रहे हैं तो e to power इसका क्या हो गया 5 x अब किसके differentiation से इसको divide करना है जो power है को x मान लो तो x square plus 1 divided upon integration of this quantity तो यह हो गया 2x और 1 का 0 ऐसे ही sine का minus cos and x cube plus e to power x divide किसे करेंगे इसके integration से तो इसका integration से तो इसका differentiation क्या हो जाएगा 3x square plus e to power x तो यह कुछ इस type के question हम लोग solve करते हैं यहाँ पर देखिए हम लोग अब पढ़ने जा रहे हैं integration by substitution कुछ integration ऐसे होते हैं जिसमें हमें वहाँ उसमें कुछ substitute करना पड़ता है किसी एक part को कुछ मान के उससे substitute करना पड़ता है तब उसका answer आता है जिसे यहाँ पर देखो हम एक example ले रहे हैं integration of x upon integration of x upon 1 plus x square dx अगर इस type का integration है तो यहाँ को देखो हम t मान दे रहे हैं t equal to 1 plus x square तो dt upon dx क्या हो जाएगा 1 का 0 0 plus 2x तो यहाँ से dx क्या हो जाएगा dx dty 2x तो अभी integration कैसे लिख सकते हैं 1 plus x square की जगा पर क्या लिख देंगे t and dx की जगा पर dt upon 2x x x cancel out तो 1 by 2 constant है बाहर कर लिया तो यह dt by t तो 1 by t का क्या होता है log t plus c t का value यहाँ से put कर देंगे तो यह half log 1 plus x square plus c यह इसका answer आ गया एक example इसमें हम और देखते हैं तो एक एक हम पर और देखते हैं sin log x by x integral of dx तो यहाँ पर देखें log x को हम t मान लेते हैं तो यह हो गया t equal to log x तो यह dt upon dx log x का यह क्या होता है 1 by x तो यहाँ से dx क्या आ गया x dt तो यहाँ पर हो गया sin log t upon x dx क्या हो गया x dt x x cancel out तो अब यह क्या हो गया sin t dt sin t dt अब sin क्या होता है minus cos तो minus cos t plus c और यहाँ से t का value यहाँ put करेंगे तो यह हो गया t cos log x plus c तो यह हमारा हो गया integration by part अब यहाँ पर देख लिए हमने main main integration जो हमारे physics में जिसका ज्यादर तर्यूज होता है उसको हम ने बहुत सिख लिया है बागी कुछ example जो और हम लोगों को physics में मिलेंगे उस समय हम लोग उस पर discussion करेंगे तो main integration का feeling किसलिए आना चाहिए कि आपको कोई भी variable अगर quantity है उसको हमें अगर निकालना है तो कोई भी variable हो सकता है force variable हो सकता है velocity acceleration कुछ भी area variable कुछ भी जहाँ variable आएगा वहाँ integration आएगा तो इसका feel करने के लिए हम जैसे मानलों यह सब लोगों को पता है कि एक circle का area क्या होता है पाई आर स्कॉयर लेकिन पाई आर स्कॉयर सब लोगों ने रट लिया लगभग 90% लोगों नहीं सोचा होगा कि पाई आर स्कॉयर आया कहां से है तो इस पाई आर स्कॉयर को निकालने के लिए हमारे पास यह circle का curve है जो fx होता था यह x स्कॉयर प्लस y स्कॉयर एक्वल टू आर स्कॉयर आर इसका radius है ठीक है अब इसमें देखो इसको कई टाइप से आप निकाल सकते हो पूरे में step cut कर लो यहां से लेके यहां तक step cut कर लो और इसको minus r से plus r तक integrate कर दो या कि एक पार्ट का निकाल लो और इसको इसका four times कर दो मतलब four part है तो इसका four times कर दो ठीक है तो सबसे easy जो होता है वो एक अगर इस पार्ट का हम एरिया निकालेंगे और उसको four times कर देंगे तो यहां पर देखो यहां पर मानलिया हमने इसका strip cut किया यह x पर cut किया dx x distance पर dx यह cut किया x distance पर dx ठीक है अब देखो x अगर इस पार्ट का निकाल रहे है तो x बहरी कहां से कहां तक कर रहा है 0 to r तो limit क्या हो जाएगा 0 to r और यह वाले length को हम क्या माल ले रहे हैं y इस length को y तो इस strip का area क्या हो गया area integral of y into dx और यहाँ limit 0 to r y into dx limit 0 to r यह किसका area हो गया इस वाले पार्ट का area हो गया इस red वाले पार्ट का तो इसका area हम निकाल के इसके बाद फोर से multiply कर देंगे तो पूरा area आ जाएगा y dx अब हमें y चाहिए in the function of x तो y यहाँ से निकाल लेते हैं x square plus y square बराबर r square तो y square equal to r square minus x square तो y क्या हो जाएगा r square root of r square minus x square तो यहाँ पर आ गया y क्या आ गया r square minus x square dx 0 to r अब यहाँ पर हमें इसका क्या करना है integration तो यह integration यह using होगा integration by substitution तो substitution से integration होगा जब आप लोग integration करने लगे होगे तो आपको idea हो जाएगा कि कहाँ पर किस से substitute करना है तो यहाँ पर इसको substitute करना है x equal to r sin theta तो यहाँ से हो गया dx upon d theta equal to r cos theta sin theta का differentiation cos theta तो यहाँ से dx equal to क्या होगया r cos theta d theta अब यहाँ पर देखिए इसका value put करेंगे तो यह होगया 0 to r root of r square x का value put करेंगे तो यह होगया r square sin square theta into dx का value यहाँ से put करेंगे तो r cos theta d theta अब यहाँ पर देखिए 0 to r r square common तो 1 minus sin square theta r cos theta d theta अब यह r बाहर आ जाएगा तो यहाँ से इस r को हमने बाहर लिख लिया और यह वाला r भी बाहर आ जाएगा तो यह दोनों मिलके होगे r square 0 to r 1 minus sin square theta ठीक है 1 minus sin square theta क्या हो जाएगा cos square theta और cos square theta का root तो वो cos square theta का root से निकालेंगे तो यह क्या हो जाएगा cos theta और यह multiply करेंगे तो cos square theta d theta यहाँ 2-3 step मैंने बीच में गायब कर दिया है 1 minus sin square theta क्या हो जाएगा root cos square theta root cos square theta का रूप निकालेंगे तो कास स्क्वाइर थीटा होगा और कास स्क्वाइर थीटा बाहर है तो दोनों मल्टिपलाई करके क्या हो जाएंगे कास स्क्वाइर थीटा डी थीटा अब देखो इसका हमें integration करना है लेकिन हमें इसका direct integration का फार्मूला पता नहीं है कास स्क्वाइर थीटा का तो इसलिए हमें इसको break करना पड़ेगा तो कास स्क्वाइर थीटा जो होता है कास स्क्वाइर थीटा यह होता है 1 प्लस कास टू थीटा अपान टू 1 प्लस कास टू थीटा अपान टू तो यहाँ पर इसकी value put करेंगे तो यह r square 0 to r यहाँ पर value put करेंगे तो यह 1 plus cos 2 theta by 2 and d theta तो यह 2 को हम बाहर कर लेंगे 2 constant है तो यहाँ divided by 2 आ गया अब हमारे पास function क्या बचा 1 plus cos 2 theta and d theta ठीक है तो यह हो गया r square by 2 इसका integration कर देंगे d theta का 1 into d theta plus cos 2 theta तो cos का sine 2 theta अब यहाँ 2 theta है तो divided by 2 यह integration हो गया r से 0 तो यह हमारे पास इसका answer आ गया अब इस पर हमें limit लगाना है तो limit यहाँ पर देखो थीटा को यहाँ तो change कर लो या limit को change कर लो तो हम यहाँ theta को change कर ले रहे हैं तो यहाँ theta को change करने के लिए sin यहाँ पर हमने क्या माना था x equal to r sin theta तो sin theta equal to क्या हो जाएगा यहाँ से sin theta equal to x y r तो यह triangle बना यह theta यह x यह r तो यह हो गया r square minus x square तो यहाँ से cos theta क्या हो जाएगा cos theta root r square minus x square by r अब यहाँ पर देखो sin to theta को cos theta में change कर लेते हैं तो यह हो गया r square by 2 into theta theta क्या हो जाएगा sin theta equal to x y r तो theta equal to हो जाएगा sin inverse x y r तो यहाँ से हो गया sin inverse x y r plus यहाँ sin theta को क्या लिख लेंगे 2 देखो यहाँ मैं sin theta sin theta by 2 का यहाँ पर change कर के लिख ले रहे हैं sin 2 theta by 2 यह हो जाएगा 2 sin theta cos theta by 2 तो 2 to cancel out sin theta cos theta sin theta का value यहाँ से ले रखेंगे तो यह हो गया x y r x y r into cos theta root r square minus x square by r तो इसका value यह हो जाएगा यह तो यहाँ लिखेंगे plus x by r root r square minus x square by r अब यहाँ पर हमें क्या करना है limit put करना है 0 to r तो यहाँ पर limit put करते हैं r square by 2 अब देखो r यहाँ put करेंगे तो यह हो जाएगा sin inverse r by r मतलब 1 तो sin inverse 1 क्या होता है pi by 2 sin inverse 1 pi by 2 plus r यहाँ r square है r square minus x यह r by r 1 हो जाएगा यह r square minus x square 0 तो यह वाला term हो गया 0 minus sin 0 यहाँ x की value 0 put करेंगे तो sin 0 sin 0 क्या होता है 0 plus 0 put करेंगे तो x की जगा पर 0 put करेंगे तो यह 0 कर देगा यह 1 हो जाएगा लेकिन यह quantity 0 हो जाएगे तो यह भी 0 तो यहाँ से total क्या आ रहा है क्यों? pi by 2 आ रहा है तो यह हो गया r square pi by 4 2 और 2 multiply हो जाएगा तो 4 हो गया तो यहाँ से हमारा area क्या आया? area आया r square by 4 कितने का area है? एक part का चार part का निकालने के लिए क्या करेंगे? चार से multiply कर देंगे तो total area क्या हो जाएगा? total area 4 into pi r square by 4 4, 4, 4 cancel out तो यह total area जो circle का है वो हो गया pi r square तो यह हम लोगों ने बहुत दिन से रख्ट रखा था area of circle pi square r होता है उसका proof अगर देखना हो तो इस type से होता है इसको कई type से आप और भी proof कर सकते हो पूरा strip काट लो तो फिर double ही करना होगा लेकिन यहाँ x का 2x लेना पड़ेगा यहाँ पर तो वो सबसे easy b में मैंने किया है सबसे easy b में इस type से होगा ऐसे ही आप लोगों ने पढ़ रखा होगा volume of sphere अगर मालूँ कोई sphere है ऐसे r radius का तो इसका volume क्या होता है 4 by 3 पाई r cube and इसका surface area क्या होता है surface area 4 पाई r square यह पढ़ रखा होगा तो इसमें भी देखो अगर x y में इसको हम x y में ऐसे coordinate बनाते हैं तो यहाँ भी एगर x के साथ x के साथ आगे बढ़ रहे हैं तो y क्या है y variable है constant नहीं है तो अगर y variable है तो इसके लिए भी के अगर इसका बाई लूम निकालना हो या एरिया surface area निकालना हो तो इसको भी integration से निकालोगे ऐसे ही हम लोगों ने कौन का पड़ रखा है कौन यह हमारा कौन हो गया यह आर यह एच तो इसका वैलूम जो होता है वो क्या होता है वन बाई थ्री पाई आर स्कॉाइर एच और इसका यह जो ऊपर का surface area होता है surface area यह होता है पाई आर एल अगर यह length एल है पाई आर एल तो यहां भी देखो अगर x यह यह coordinate 00 है अगर x पर आगे चलोगे तो यहां पर क्या होगा y जो है वो वेरेबल नहीं है y x के साथ अगर इस point पर आप x देखो तो यहां पर y है इस point पर x देखो तो यहां पर y है मतलब y change हो रहा है तो यहां भी यह सब किसके help से आया है यूजिंग दा इंटिग्रेशन तो यह मैं एक अलग से बनाऊंगा उसमें आपको इस फेर का या कौन का सर्किल का एरिया संकंप्रेंस इसका वाइलो मेंड इसका इसका सर्फेस एरिया इस सब टाइप के जो कोश्चन होगे उसको मैं अलग से साल्व करके वीडियो अप्ल उसमें आपको instantaneous speed and instantaneous velocity में जो सबसे बढ़िया सवाल मिलेगा वो मिलेगा distance निकालने का displacement तो सब लोग निकाल लेते हैं displacement एजी होता है distance में थोड़ा सा trick होता है तो अगले वाले टरंपे हम लोग निकालेंगे distance displacement किसका instantaneous speed and instantaneous velocity का तो यह हमारा integration का lecture था अगर आप लोग को beneficial लग है तो आप कमेंट बाक्स में लिख सकते हैं मैं उसका answer करने का कोशिस करूँगा थेंक यू